हेलो दोस्तो आज से कुछ साल पहले हावर्ड यूनिवरस्टी में एक एक्सपरिमेंट किया गया था कुछ लोगों की परसनल बोडी लैंगविच पर ये देखने के लिए कि अलग-अलग बोडी पोज हमारे ब्रेन और फिलिंग पर कैसा असर डालते हैं और रिजल्ट में उन्होंने पाया कि अलग-अलग बोडी पोज में हमारे ब्रेन के दो कैमिकल में बहुत फरक आता था उनमें पहला कैमिकल था टेस्टोस्टिरोन और दूसरा था कोर्टिसोल टेस्टोस्टिरोन एक डोमिनेंस हार्मोन है जो अच्छी फीलिंग जेनरेट कर जिनकी हेल्प से हम अपना कॉन्फिडेंस बढ़ा सकते हैं ऐसे टाइम पर जब हम बहुत ज्यादा नर्वस फील कर रहे हों ज्यादा तर लोग पबलिक स्पेकिंग बिजनिस मिटिंग और इंटर्वियू में बहुत नर्वस फील करते हैं उनके लिए बोड़ी पोज हम किसी प्रोबलम चैलेंज या सिच्वेशन के लिए पहले से ही तयार होते हैं या उस तरह के चैलेंज और प्रोबलम हमने पहले भी फेस किये हुए होते हैं तब हम इतना नर्वस नहीं होते हैं क्योंकि हमारी लाइफ में न्यू चैलेंज या प्रोबलम नहीं आई हम नै या challenge के लिए तयार नहीं होते या बहुत ज़्यादा फिकर करते हैं तब हम stress और nervous दोनों feel करते हैं और उस समय हम सहरा ले सकते हैं self generated confidence का जो हमें मिलता है high power pose करने पर तो अब जानते हैं pose number one जिसका नाम है victory pose इसको superman pose भी कहते हैं जिसमें हमारे दोनों हाथ उपर होते हैं कुछ इस तरह से और पैरो के बीच में थोड़ा सा gap होता है space होता है और pose number two है versatile pose जिसको हम wonder woman pose भी कहते हैं इस pose में हमारे दोनों हाथ hips पे होते हैं इस pose में ध्यान रहे उंगलिया आगे की और होनी चाहिए और अंगूठा पीछे की और होना चाहिए अगर उंगलिया पीछे होंगी या कहीं और होंगी तो ऐसा लगगा जिसे आपकी कमर में दर दे और आप उसे support करने की कोजिस कर रहे हो जब भी आप nervous हो या किसी वज़ह से stress में हो या फिर किसी वज़ह से अच्छा फिल ना हो रहा हो तब आप इन high power pose को ट्राई कर सकते हैं ये आपके stress और nervousness को पूरी तरह तो खतम नहीं करेंगे पर आपको समस्या से बाहर निकलने लाइक जरूर बना देंगे अपनी बोड़ी को 5-7 मिनट तक इन position में रखिए और आपको high energy अपने अंदर feel होगी कहते हैं दुनिया विस्वास पर कायम है आप भी विस्वास कीजिए ये चीज आपके लिए work जरूर करेगी जब college में मैंने पहली बार सेमिनार किया था तब ये high power pose मेरे बहुत काम आये थे क्योंकि उस time में बहुत nervous था अब मैं आपको बताता हूँ ये तेरी का काम कैसे करता है हमारा brain और हमारी body आपस में connected होती है जब हम कुछ feel करते हैं जैसे डरना, confident होना, nervous होना या खुस होना तब उसी के हिसाब से हमारा brain body को signal भेजता है ताकि वो उसी तरह react कर सके जैसा हम feel कर रहे हैं जैसे अगर हम डरे हुए हैं तो हमारा brain body को signal भेज़ेगा जिससे वो ऐसा ही react कर सके और तब हमें अगर कोई भी देखे वो जान जाएगा कि हम डरे हुए हैं जब हम खुस होते हैं तो हमारा brain signal भेजता है body को और हमारी body वेसे ही react करती है जिससे देखने वाले को पता चल जाता है कि हाँ हम खुस हैं पर ये चीज उल्टा भी वर्क करती है यानि अगर हम अपनी बोड़ी को उस तरह ढाल लें जिस तरह हम खुस होते हैं तो हमारे ब्रेन को सिगनल जाएगा कि हम खुस हैं और इसी बेस पर ये हाई पावर पोज वर्क करते हैं जब इंसान खुस होता है पावर फुल फिल करता है या फिर कॉन्फिडेंस होता है तब वो जंगा घेर कर खड़ा होता है या बैठता है अपनी बोड़ी को एक्सपैंड कर लेता है आसपास के एरिये पर और जब डरा हुआ होता है या नर्वस होता है तब हम कम जंगा घेरते हैं और सिकुड के बैठ जाते हैं या फिर खड़े होते हैं पर जब हम डरे हुए हो या नर्वस हो और हम अपनी बोड़ी को एक्सपैंड करें जैसे आपने हाई पावर पोज में देखा तब हमारी body brain को signal भेजती है जिसकी वज़े से हमारी nervousness भाग जाती है और हमें confidence feel होता है अगर आप भी चाहते हैं इस तरह की वीडियो आपको आगे भी मिलती रहें तो आप इस चैनल को subscribe किजिए और subscribe करने के बाद bell icon को ज़रूर दबाएं और all notification को select करें ताकि हर वीडियो का notification आपको मिले सबसे पहले वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो like जरूर कीजिगा और इस वीडियो के end में आपको दो वीडियो दिखेंगी उनमें से एक जरूर देखना उनमें बताई हुई बाते आपके बहुत काम आएंगी सेर कीजिए अपने दोस्त और family members के साथ ताकि वो भी ये तरीका जान जाएं और उनकी भी काफी सारी problem solve हो जाएं अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया